नमस्ते दोस्तों, हमारा channel SSNET incredible India में आपका स्वागत है। आज हम ओडिशा में स्थित प्राचीन कोणार्क सूर्य मंदिर और कलिंगा में स्थित शांति का प्रतीक धौली पीस पैगोडा की खोज करेंगे। तो दोस्तों, चलिए सबसे पहले हम कोणार्क सूर्य मंदिर की भेंट करेंगे। ओडिशा की समृद्ध विरासत में कोणार्क सूर्य मंदिर और कलिंग धौली पहाड़ियां भारत के पूर्वी हिस्से में बसा राज्य ओडिशा सांस्कृतिक विरासत और ऐतिहासिक चमत्कारों का खजाना है। इसके कई वास्तुशिल्प आश्चर्यों में से कोणार्क सूर्य मंदिर, महालिंग धौली पहाड़ियां प्रतिष्ठित स्थलों के रूप में सामने आती हैं, जो हमें कलात्मक प्रतिभा और आध्यात्मिक महत्व के युग में वापस ले जाती हैं। कोणार्क सूर्य मंदिर वास्तुकला और भक्ति की उत्कृष्ट कृति। ओडिशा के पूर्वी तट पर स्थित कोणार्क सूर्य मंदिर एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है और भारत के सबसे प्रसिद्ध वास्तुशिल्प रत्नों में से एक है। भगवान सूर्य को समर्पित ये भव्य मंदिर तेरहवीं शताब्दी में पूर्वी गंगा राजवंश के राजा नरसिम्हादेव प्रथम द्वारा बनाया गया था। यह मंदिर अपने प्रभावशाली रथ जैसे डिजाइन के लिए प्रसिद्ध है, जिसमें जटिल नक्काशीदार पत्थर के पहिए और जीवन के विभिन्न पहलुओं, पौराणिक कथाओं और दिव्य प्रतीकों को दर्शाने वाली मूर्तियां हैं। मंदिर की वास्तुकला न केवल इसके निर्माताओं की कलात्मक कौशल का प्रमाण है, बल्कि एक ब्रह्मांडीय आरेख और खगोलीय चमत्कार के रूप में भी काम करती है। पर्यटक मंदिर की दीवारों पर सजी जटिल नक्काशी और नक्काशी को देखने में घंटों बिता सकते हैं, जो हिंदू महाकाव्यों की कहानियां सुनाती हैं और उस समय के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन को प्रदर्शित करती हैं। कोणार्क सूर्य मंदिर इतिहासकारों, कला प्रेमियों और आध्यात्मिक जिज्ञासुओं के लिए समान रूप से आकर्षण का स्रोत बना हुआ है।
shri samarth nana tours Saswad आणि सावकारदादा प्रतिष्ठान वाघापूर यांच्यातर्फे वर्ल्ड हेरिटेज साईट असलेलं भारतातलंच नव्हे तर जगप्रसिद्ध असं konark Mandir येथे सर्वांचं सहर्ष स्वागत. आपण इथे पाहत आहोत ना, आता माझ्या पाठीमागे konark Mandir आहे, सूर्याचं मंदिर. हे जे मंदिर आहे ते इसवी सन बाराशे पन्नास म्हणजे तेराव्या शतकामध्ये राजा नरसिंहराव याने बांधायला सुरुवात केली. हा रथ आहे सूर्याचा, तर तो रथ ओढायला सात घोडे आहेत जे सात वारांचं प्रतीक आहेत. त्याच्यानंतर तो रथ ओढला जावं त्यासाठी जी चाकं असतात ना, तर बारा जोड्या चाकं आहेत. तर ह्या बारा जोड्या बारा महिने दर्शवतात आणि बारा दुने चोवीस हे घड्याळातले चोवीस तास दाखवतात. त्याच्यानंतर जे, अं, चाकं आहेत ना, म-, मंदिर रथाची जी चाकं आहेत त्याला आठ आऱ्या आहेत, आठ आऱ्या.
भारतातील प्रसिद्ध पर्यटन ठिकाणी जाण्यासाठी shri samarth nana tours व ट्रॅव्हल्स सासवडला संपर्क करा. मोबाईल नंबर नऊ सात तीन शून्य चार चार पाच चार शून्य नऊ.
परिवर्तन का युद्ध क्षेत्र ओडिशा में भुवनेश्वर के पास स्थित कलिंग धौली पहाड़ियां भारतीय इतिहास और आध्यात्मिकता में एक विशेष स्थान रखती हैं। यहीं पर दो छह एक बीसी में कलिंग युद्ध हुआ था, जो मौर्य samratashoka द्वारा लड़ा गया था। लड़ाई बहुत क्रूर थी, लेकिन इसका मौर्य samratashoka पर गहरा प्रभाव पड़ा, जिसके कारण उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया और अहिंसा के प्रति प्रतिबद्धता जताई।
धौली पहाड़ियों के आधार पर धौली पीस पैगोडा स्थित है, जो शांति और स्थिरता का प्रतीक है। पगोडा सुंदर परिदृश्य वाले बगीचों के बीच स्थित है और आसपास के ग्रामीण इलाकों का मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है। यह एक विजेता से शांति के प्रवर्तक तक अशोक की परिवर्तनकारी यात्रा को समझने, चिंतन करने और समझने का स्थान है। कोणार्क सूर्य मंदिर और कलिंग धौली पहाड़ियों की खोज समय और आध्यात्मिकता के माध्यम से यात्रा शुरू करने जैसा है। ये स्थल न केवल प्राचीन भारत की वास्तुकला और कलात्मक प्रतिभा को प्रदर्शित करते हैं, बल्कि क्षेत्र के सांस्कृतिक और ऐतिहासिक विकास में मूल्यवान अंतर्दृष्टि भी प्रदान करते हैं। इन स्थलों का दौरा करना केवल एक दर्शनीय स्थल का अनुभव नहीं है, बल्कि भारत के अतीत की समृद्ध टेपेस्ट्री और इसकी स्थायी आध्यात्मिक विरासत से जुड़ने का एक अवसर है।
Shri Samarth Nana tours and travel Saswad आणि सावकारदादा प्रतिष्ठान वाघापूर यांच्या वतीनं आपल्या सर्वांचं कलिंगा ओडिसा ओरिसा राज्यातील धवलगिरी या बौद्ध स्तूपला आपलं हार्दिक स्वागत. आपण जिथे उभे आहोत हा बौद्ध स्तूप आहे, नाव आहे त्याचं धवलगिरी. भारताचा महान सम्राट चक्रवर्ती सम्राट अशोक हा संपूर्ण भारत त्यानं जिंकला, फक्त हा ओरिसा राज्य किंवा कलिंगा देश त्याला जिंकता आला नाही, म्हणून त्यांनी कलिंगावर स्वारी केली. त्याच्या पाठीमागे जी नदी आहे ना, तिथं फार मोठं पटांगण होतं या भुवनेश्वरच्या शेजारी. त्या ठिकाणी सम्राट अशोक आणि कलिंगाचा राजा यांच्यामध्ये घनघोर युद्ध झालं. त्या युद्धामध्ये पराभव जरी कलिंगाचा झाला असला तरी सम्राट अशोकाची अपरिमित हानी झाली, रक्तामासाचा चिखल झाला आणि सगळी नदी रक्तानं वाहू लागली. हे सगळं पाहून सम्राट अशोक व्यथित झाला आणि त्यांनी राज्यत्याग केला आणि बौद्ध धर्माचा स्वीकार केला.
यह वीडियो हमें shri samarth nana tours Saswad के सौजन्य से प्राप्त हुआ है। हमारा चैनल उनका आभारी है। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे नए अपलोडेड वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। यह वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।